नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। नीतीश कैबिनेट की बैठक में कई बड़े फैसलों पर लगी मुहर। Bihar के 20 जिलों में होगी बंदोबस्त कर्मियों की तैनाती। अब SP करेंगे special और गंभीर केस की जांच। स्कूल बसों में बच्चों को लाने ले जाने की होगी monitoring. एशिया कप 2023 में एंट्री के बाद तिलक वर्मा का आया रिएक्शन। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Nitish cabinet की बैठक में कई बड़े फैसलों पर लगी मुहर। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की अध्यक्षता में मुख्य सचिवालय स्थित कैबिनेट हॉल में कैबिनेट की बैठक बुलाई गई, जिसमें Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव समेत कई मंत्री शामिल हुए। बता दें कि आज हुए इस कैबिनेट की बैठक में कुल 25 एजेंडों पर मुहर लगाए गए हैं, जो कि Bihar सरकार के केवल एक विभाग से नहीं बल्कि अलग अलग विभागों के हैं, जिसके अंतर्गत सहरसा में नए राजकीय मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के निर्माण के लिए स्वीकृति दे दी गई है। शिक्षक भर्ती परीक्षा और अन्य परीक्षाओं पर खर्च करने के लिए 35 करोड़ 60 लाख रुपए की स्वीकृति दी गई है। राजकीय अभियंत्रण एवं राजकीय पॉलिटेक्निक अनुनिदेशक संवर्ग नियमावली 2023 को स्वीकृति दी गई है। इसके साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण फैसले ऐसे हैं जो आज बैठक में लिए गए हैं। BSEB Bihar बोर्ड ग्यारहवीं बारहवीं में ये कक्षाएं जरूरी। जिला शिक्षा कार्यालय को मिली जानकारी के अनुसार अब राज्य के सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में प्रायोगिक कक्षाएं अनिवार्य कर दी गई हैं। वहीं कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में प्रत्येक दिन पांच सैद्धांतिक और चार प्रायोगिक कक्षाएं चलेंगी, यानी कि प्रत्येक दिन नौ कक्षाएं होंगी। इसके अलावा भाषा, अतिरिक्त विषय, खेल और लाइब्रेरी में से भी हर दिन किसी न किसी विषय की कक्षा चलेंगी, जिनमें लंच के बाद केवल तीन कक्षाएं प्रायोगिक विषय की होंगी। वहीं कक्षा नौवीं और दसवीं में प्रत्येक दिन आठ कक्षाएं आयोजित की जाएंगी, जिनमें गणित, विज्ञान, हिंदी, अंग्रेजी, सामान्य विज्ञान, संस्कृत, लाइब्रेरी और वैकल्पिक विषय शामिल हैं। और इसके साथ ही सप्ताह में दो दिन मंगलवार और गुरुवार को खेल का भी कक्षा चलेगा। बता दें कि विषयवार कक्षाओं की संख्या भी निर्धारित की गई है। Bihar के 20 जिलों में होगी बंदोबस्त कर्मियों की तैनाती। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव ब्रजेश मेहरोत्रा के द्वारा निर्देश देते हुए कहा गया है कि राज्य के वे सभी 20 जिले जहां जमीन का सर्वे चल रहा है, वहां बंदोबस्त कर्मियों की तैनाती की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शेखपुरा और शिवहर दो ऐसे जिले हैं जहां इस साल के अंत तक भूमि सर्वेक्षण का काम पूरा कर लिया जाएगा। मालूम हो कि इन सबके अलावा अपर मुख्य सचिव के द्वारा यह भी निर्देश दिया गया है कि जिन जिलों में सर्वे का काम चल रहा है वहां लिपिक एवं कंप्यूटर पदाधिकारियों की नियुक्ति की जाए। Bihar में फिलहाल 20 जिलों में सर्वे का काम चल रहा है, तो वहीं 18 जिले ऐसे हैं जहां सर्वे का काम शुरू नहीं किया गया है। स्कूल बसों में बच्चों को लाने ले जाने की होगी monitoring. Bihar के स्कूलों से बच्चों को स्कूल बस से लाना ले जाना सुरक्षित हो, इसको लेकर परिवहन मुख्यालय के द्वारा गंभीरता से लेते हुए इसकी monitoring की जाएगी। बता दें कि परिवहन मुख्यालय की ओर से स्कूली बसों और अन्य स्कूली वाहनों की विशेष जांच की भी निर्देश दी गई है।
ऐसे में जांच के दौरान जिन वाहनों को मानक के अनुसार नहीं पाया जाएगा उनके विरुद्ध परिवहन विभाग की ओर से कार्रवाई की जाएगी। मालूम हो कि इस संबंध में परिवहन आयुक्त बी कार्तिकेय धनजी के द्वारा भागलपुर समेत सूबे के सभी जिलों के डीटीओ, एमवीआई और ईएसआई को निर्देश जारी कर दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि स्कूल बसों में जिन मानकों को ध्यान देना है उनमें मुख्य रूप से स्कूल बस की रंग पीली होनी चाहिए। न्यूनतम 150 मिलीमीटर चौड़े भूरे रंग की पट्टी पर स्कूल का नाम स्पष्ट रूप से लिखा होना चाहिए। बस में first aid box, fire safety device, GPS और पैनिक बटन, इमरजेंसी विंडो और सीसीटीवी कैमरे अनिवार्य रूप से होने चाहिए। इसके साथ ही जिन वाहनों का प्रयोग किया जा रहा है उनमें स्कूल ड्यूटी लिखा होना अनिवार्य है। अगर ऐसा नहीं होता है तो संचालक के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब SP करेंगे special और गंभीर केस की जांच। Bihar पुलिस के डीजीपी आरएस भट्टी के तरफ से आदेश जारी कर यह निर्देश दिया गया है कि अब राज्य के अंदर special या गंभीर तरह की केस की जांच SP और इंस्पेक्टर के साथ एसडीपीओ और थानाध्यक्ष के द्वारा की जाएगी। यानी कि अब एसडीपीओ और थानाध्यक्ष भी केसों की जांच पड़ताल और सुपरविजन के साथ ही उसका नियंत्रण भी कर सकेंगे। बता दें कि निर्णय इसलिए लिया गया है क्योंकि वर्तमान में सिर्फ SP और इंस्पेक्टर स्तर पर ही केसों को नियंत्रित किया जा रहा है, जिससे कि जांच में देरी होने और गुणवत्ता प्रभावित होने की लगातार शिकायत सुनने को मिल रही थी, जिसको देखते हुए Bihar पुलिस मुख्यालय के द्वारा यह निर्णय लिया गया है। मालूम हो कि इस संबंध में अफसरों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से जानकारी दे दी गई है। SSC ने October से December तक कई परीक्षाओं की तिथि की जारी। October से December महीने के बीच आयोजित होने वाली परीक्षाओं को लेकर SSC के द्वारा तिथियां जारी कर दी गई हैं। ऐसे में इच्छुक लोग SSC की आधिकारिक वेबसाइट ssc.nic.in पर जाकर जारी किए गए परीक्षा की तिथि को देख सकते हैं। बता दें कि जारी किए गए शेड्यूल के अनुसार SSC परीक्षा 2023 25, 26 और 27 October को आयोजित की जाएगी। वहीं संयुक्त उच्चतर माध्यमिक परीक्षा टीयर दो दो नवंबर को आयोजित की जाएगी। इसके अलावा जूनियर इंजीनियर 2023 पेपर दो की परीक्षा 4 December को आयोजित की जाएगी। वहीं दिल्ली पुलिस और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों में उप निरीक्षक परीक्षा टीयर दो बाईस December को आयोजित की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन परीक्षाओं को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। पंकज त्रिपाठी के पिता का हुआ अंतिम संस्कार। Bihar के लाल और बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता पंकज त्रिपाठी के पिता पंडित बनारस तिवारी का बीते रविवार को अंठानवे साल की उम्र में निधन हो गया था, जिसके बाद अपने पिता के निधन की खबर सुनते ही पंकज त्रिपाठी मुंबई से तुरंत अपने गांव पहुंचे, जहां उनके बड़े भाई विजेंद्र नाथ तिवारी के द्वारा गांव में छारी नदी के किनारे पिता का मुखाग्नि दिया गया। इस दौरान शमशान घाट पर पंकज त्रिपाठी और उनके पूरे परिवार के सदस्य मौजूद रहे। वहीं पिता के शव को देखने पर पंकज त्रिपाठी की आंखें नम हो गई। बता दें कि अब तक पंकज त्रिपाठी के पिता के निधन का कारण स्पष्ट नहीं हो पाया है। हालांकि कुछ लोगों का कहना है कि वह बीमार थे और साथ ही उनकी उम्र भी एक दूसरी वजह है।
पत्रकार हत्याकांड का पांचवा नामजद आरोपित गिरफ्तार। सदर एसडीपीओ राम पुकार सिंह के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पुलिस की टीम के द्वारा देर रात रानीगंज के पत्रकार विमल यादव हत्याकांड के पांचवें नामजद अभियुक्त अर्जुन शर्मा को गिरफ्तार कर लिया गया है। बता दें कि ऐसा बताया जा रहा है कि अर्जुन शर्मा की गिरफ्तारी नेपाल के किसी होटल से की गई है। मालूम हो कि इससे पहले भी पुलिस के द्वारा इस मामले में चार नामजद अभियुक्त को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है। वहीं फिलहाल वर्तमान में एक नामजद अभियुक्त माधव यादव अभी भी फरार चल रहा है। बता दें कि इस मामले को लेकर पत्रकार विमल यादव के पिता हरेंद्र प्रताप सिंह के द्वारा बयान पर रानीगंज थाने में केस दर्ज कर आठ लोगों को नामजद किया गया है, जिनमें से पांच की गिरफ्तारी हो चुकी है। luxury car से भारी मात्रा में शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, इससे तो हम सभी वाकिफ है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि शराब तस्कर तस्करी के लिए आए दिन नए नए तरीकों का निजात करते पाए जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला अरवल का है, जहां कलेर थाना की पुलिस के द्वारा अरवल पुलिस अधीक्षक मोहम्मद कासिम के निर्देशानुसार अनुमंडल पुलिस पदाधिकारी राजीव रंजन के नेतृत्व में कलेर थाना के पुलिस अवर निरीक्षक संजय कुमार के द्वारा वाहन जांच अभियान चलाकर स्विफ्ट डिजायर कार जिसका रजिस्ट्रेशन नंबर बी आर शून्य एक एफ बी सात चार छह सात एवं बी आर शून्य एक ई डब्ल्यू तीन तीन एक नौ है, उसे इंपीरियल ब्लू कंपनी की सत्रह कार्टून अंग्रेजी शराब बरामद की गई। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा इस दौरान तीन तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान ओम प्रकाश मंडल, योगेंद्र कुमार और पंकज कुमार के रूप में की गई है, जिसे फिलहाल पूछताछ जारी है। पटना के Bapu Tower के लिए अभी करना होगा इंतजार। Bihar की राजधानी पटना के गर्दनी बाग में चौरासी दशमलव चार नौ करोड़ रुपए की लागत से सात एकड़ जमीन पर भवन निर्माण विभाग के द्वारा तैयार किए जा रहे Bapu Tower को इस साल दो October को लोगों के लिए खोला जाना था, लेकिन अब लोगों को इसके लिए थोड़ा और इंतजार करना पड़ेगा। दरअसल काम की धीमी गति के चलते ये काम पूरा होता नहीं दिख रहा है। ऐसे में इसे पूरे तरीके से बनने में एक साल का समय और लग सकता है। हालांकि नए ठेकेदार के आने से काम में तेजी आई है, लेकिन फिर भी इस प्रोजेक्ट को पूरा होने में कम से कम एक साल का समय लग ही सकता है। बता दें कि Bapu Tower जी प्लस छह का होगा। इसमें स्मृति चिन्ह, क्रय केंद्र, भोजशाला, दो सौ लोगों के लिए बहुउद्देशीय हॉल, ओरिएंटेशन हॉल रहेगा। यहाँ शोध केंद्र, प्रशासनिक कार्यालय, अस्थायी और स्थायी प्रदर्शन हॉल को भी बनाया जाएगा। थावे मंदिर पहुंचे Lalu yadav ने किया पूजा अर्चना। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपनी पत्नी और Bihar की पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी अपने बेटे और Bihar सरकार में मंत्री तेज प्रताप यादव के साथ अपने पैतृक गांव फुलवरिया पहुंचे, जहां उन्होंने कुछ समय बिताया और फिर गोपालगंज पहुंचे। इस दौरान बीती रात को सर्किट हाउस में आराम करने के बाद आज सुबह सुबह Lalu yadav थावे दुर्गा मंदिर पहुंचे, जहां उन्होंने पूजा अर्चना की और फिर साढ़े आठ बजे के करीब वे अपने परिवार के साथ अपने गांव फुलवरिया के लिए निकल गए। बता दें कि बता दें कि Lalu yadav लगभग सात वर्षों के बाद गोपालगंज पहुंचे हैं। अपने गांव फुलवरिया में Lalu yadav के द्वारा अपने द्वारा बनाए गए दुर्गा मंदिर में पूजा अर्चना किया गया और अपने घर में स्थापित मां मर्चिया देवी की अंकित प्रतिमा पर माल्यार्पण किया गया और फिर अपने कई पुरानी यादों को ताजा किया गया। Vijay Chowdhary ने केंद्र और बीजेपी पर साधा निशाना। आज यानी कि मंगलवार को जाति आधारित गणना मामले को लेकर Bihar सरकार के वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा बीजेपी और केंद्र सरकार पर जमकर निशाना साधा गया है। उन्होंने कहा कि अब बीजेपी और केंद्र सरकार बिल्कुल बेनकाब हो चुकी है। इन्होंने जाति आधारित गणना को रोकने के लिए काफी कुछ किया, लेकिन उन्हें असफलता मिली। उन्होंने कहा कि जाति आधारित गणना नीतीश कुमार करवा रहे हैं, लेकिन बीजेपी और केंद्र असमंजस में है और उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि हम पक्ष में हैं या विपक्ष में। समझिए क्या स्थिति है। उन्होंने कहा कि सोच लीजिए नरेंद्र मोदी की कितनी धूम धड़ाके वाली सरकार है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा है कि वह अकारण इसको रोकना नहीं चाहते। नितिन गडकरी के साथ बैठक करेंगे तेजस्वी यादव। कल यानी कि बुधवार को Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और केंद्रीय सड़क परिवहन एवं राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के बीच वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से एक अहम बैठक होने वाली है, जिसमें उनके बीच Bihar में चल रही सड़क परियोजनाओं के बारे में चर्चा की जा सकती है। बता दें कि इन सबके अलावा इस बैठक में भारत माला प्रोजेक्ट के तहत भी कई प्रस्ताव केंद्र को भेजे गए हैं, इस पर भी चर्चा हो सकती है। वहीं पूर्वांचल एक्सप्रेस को भागलपुर तक ले जाने की मांग पर भी चर्चा की जा सकती है। मालूम हो कि इस बैठक को इसलिए भी खास माना जा रहा है क्योंकि यह पहली बार है जब इस तरह का बैठक होने जा रहा है। इस बैठक का एजेंडा तैयार किया जा रहा और पूर्वांचल एक्सप्रेसवे को भागलपुर तक ले जाने की मांग को प्रमुखता से देखा जा रहा है। Bhojpuri superstar Khesari lal yadav ने खरीदी लैंड रोवर डिफेंडर एसयूवी। इन दिनों भोजपुरी फिल्मों के एक्टर, गायक और मॉडल Khesari lal yadav काफी सुर्खियों में बने हुए हैं। दरअसल उन्होंने टाटा मोटर्स के स्वामित्व वाली जगुआर लैंड रोवर की लैंड रोवर डिफेंडर एसयूवी खरीदी है, जिसकी कीमत दो दशमलव तीन शून्य करोड़ रुपए है। बता दें कि इस बात की जानकारी Khesari lal yadav के द्वारा खुद इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर करके दी गई है। शेयर किए गए इस वीडियो में Khesari lal yadav अपने परिवार वालों के साथ नजर आ रहे हैं और पंडित नई गाड़ी की पूजा करते नजर आ रहे हैं। बता दें कि इस वीडियो को शेयर करते हुए Khesari lal yadav के द्वारा कैप्शन में लिखा गया है कि आप सबके प्यार से बढ़कर तो कुछ नहीं है मेरे लिए, और आज कार भी आप लोगों की वजह से है। आप सभी का शुक्रिया। एशिया कप 2023 में एंट्री के बाद तिलक वर्मा का आया रिएक्शन। बीते दिन बीसीसीआई के द्वारा एशिया कप 2023 के लिए भारतीय टीम का ऐलान कर दिया गया है, जिसमें तिलक वर्मा को भी शामिल किया गया है। ऐसे में अब तिलक वर्मा के द्वारा अपने एशिया कप 2023 में सिलेक्शन को लेकर अपनी प्रतिक्रिया दी गई है, जिसका वीडियो बीसीसीआई द्वारा शेयर किया गया है। इस वीडियो में तिलक वर्मा कह रहे हैं कि मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि मैं एशिया कप के लिए चुना जाऊंगा। मैंने सोचा था कि भारत के लिए वनडे और टी ट्वेंटी में मुझे खेलने का मौका मिलेगा, लेकिन एशिया कप की टीम में चुना जाना मेरे लिए सपने से कम नहीं। एक ही साल में मुझे टी ट्वेंटी में डेब्यू करने का मौका मिला और कुछ ही समय बाद एशिया कप में जगह। भाई ने मुझे हमेशा बैक किया। आईपीएल में भी जब मैं आया तो रोहित भाई ने मुझे सपोर्ट किया और कहा कि प्रेशर लेने की जरूरत नहीं है, हमेशा अपने खेल को एंजॉय करे। रोहित भाई ने साथ ही कहा था कि अगर तुम्हें कभी भी मेरी हेल्प की जरूरत पड़े तो बस एक कॉल या मैसेज कर देना।
मैं हमेशा मदद के लिए तैयार रहूंगा। हालांकि मैं काफी खुश हूं और कॉन्फिडेंट हूं कि मैं वनडे में भी शानदार परफॉर्म करूंगा, क्योंकि मैंने अंडर उन्नीस और घरेलू टूर्नामेंट में अच्छा प्रदर्शन किया है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है भान प्रकाश मौर्य, गोनर शर्मा, उमेश ऋषिदेव, मेजर कुमार, गौरव कुमार सिंह, दीपक पासवान, मोहम्मद फहीम, कुश कुमार यादव, हलीश्वर कुमार, अनुपमा कुमारी, कन्हैया कुमार, मीनू, विनय कुमार, अनिल राम, वेद प्रकाश सिंह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, स्कूल बसों में बच्चों को लाने ले जाने की मॉनिटरिंग करना आपके अनुसार कितना फायदेमंद है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।